नमस्कार दोस्तों, अगर आपकी उम्र 20 से लेकर 60 तक है तो यह वीडियो आपके लिए है। शायद यह सवाल आपको आज तक किसी ने भी पूछा नहीं होगा और यह सवाल आपकी जिंदगी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है साथियों। मैं हूं दोस्तों संजय गुरनानी और आप देख रहे हैं wealth Plus. आज का सवाल और आज का वीडियो आपके लिए आज के लिए भी इंपॉर्टेंट है और आने वाले भविष्य के लिए भी आपके लिए दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए यह वीडियो अंत तक अवश्य देखना। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। दोस्तों बहुत ही ध्यान से सुनिए, आपकी income, आपके पैसे किसके हैं? आप मन में सोचेंगे कि क्या पगलेट जैसे सवाल पूछ रहे हो। हाँ दोस्तों, पागलपन जैसा सवाल है, लेकिन बहुत ही सच्चा सवाल है। जो आपकी सैलरी आ रही है, आपकी income आ रही है, आपके बिजनेस का प्रॉफिट आ रहा है, वह किसका है? क्या वह income आपकी है? आप आराम से बोलोगे और नहीं तो क्या, यह income किसकी है? यह मेरी income है। तो दोस्तों ध्यान से सुनिए, जो आप कह रहे हैं मेरी income है, वह एक्चुअली में आपकी income नहीं है। मेरा मतलब है जो भी आप कमाते हैं, जो भी आपकी सैलरी आती है, वो सिर्फ आपकी नहीं है। तो सवाल आता है वो किसकी है? अगर आपकी सैलरी एक लाख रुपए है, इसका मतलब अगर आप एक महीने में कहीं से भी एक लाख रुपया अगर आप कमाते हैं तो उसके अंदर जो बीस हजार रुपया है, ट्वेंटी परसेंट, वो उस इंसान का है जो आपके अंदर है। हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, जो अगर आप एक लाख रुपए कमा रहे हैं तो बीस हजार रुपए आपके अंदर बैठे हुए उस इंसान के हैं जो साठ साल के बाद रिटायरमेंट के बाद बाहर आएगा। इसका मतलब यह बीस हजार उसके हैं जो साठ से अस्सी तक जी सकता है, साठ से नब्बे तक जी सकता है या साठ से सौ तक जी सकता है। यह बीस प्रतिशत income उस इंसान की क्यों है? उसका कारण जानना दोस्तों बहुत जरूरी है। आज बहुत सारे बुजुर्ग जिनको खून के आंसू रोने पड़ रहे हैं, वह रो रो कर बताते हैं कि क्यों उनको रोना पड़ रहा है। उनको कोई आज पूछने वाला नहीं है दोस्तों। उन्होंने जिंदगी की सबसे बड़ी गलती कौन सी की, सबसे बड़ी भूल कौन सी की जो आज उनको खून के आंसू रोने पड़ रहे हैं। जब वह कमा रहे थे, हाँ दोस्तों, बीस में, तीस में, चालीस में, पचास की उम्र में जब वो कमा रहे थे तो उन्होंने किया क्या? उन्होंने सबसे बड़ी भूल की, जो भी कमा रहे थे खर्च कर रहे थे, कमा रहे थे खर्च कर रहे थे, और उनको आगे बढ़ने का भूत सवार था। कहते हैं ना, Aam dhani atani karcha rupaya। और आजकल की जनरेशन को credit card भविष्य के खर्चों में खर्च हो जाता है, तो जो आज रो रहे हैं उन्होंने भी यही भूल की। जो 20% आने वाले समय के लिए रखना चाहिए था, जो उनके अंदर इंसान है 60 के बाद जो बाहर आएगा उसके लिए जो पैसा रखना था उन्होंने नहीं रखा। और हुआ क्या, 20 में, 30 में, 40 में जब वो कमा रहे थे तो उनका हाथ ऐसे था, देने के लिए था। और हुआ क्या, उन्होंने 20% income सेव नहीं की, इन्वेस्ट नहीं किया। इसीलिए जैसे ही वो 60 के हुए income बंद हो गई, तो जो हाथ यूं था और 60 के बाद वो हाथ ऐसे हो गया। और जब भी किसी इंसान का हाथ देने के बजाय लेने की तरफ जाता है दोस्तों, तो वह इंसान दिल से टूट जाता है और उसके हाथ दुख और रोने के सिवा कुछ नहीं बचता। उसकी पूरी हकीकत हेल्पेज इंडिया के डाटा के साथ मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं, जो बुजुर्गों ने दोस्तों रो रो कर बताया। अगर आप देखेंगे वृद्ध आश्रम में, ओल्ड एज होम्स में जाकर देखेंगे और उनसे बात करेंगे, उसका पूरा क्रक्स जो हेल्पेज इंडिया ने दिया है वह मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। 42% जो बुजुर्ग थे जिन्होंने अपने भविष्य के लिए सेव नहीं किया, उनको अपमान महसूस करना पड़ा। 38% बुजुर्ग ऐसे थे जिन्होंने अपने भविष्य की चिंता नहीं की और खर्च करते रहे, उनको गाली सुननी पड़ी, मौखिक रूप से दुर्व्यवहार सहना पड़ा। दोस्तों 28% बुजुर्गों को आर्थिक उपेक्षा, इकोनॉमिकल तकलीफ सहनी पड़ी, पैसों के लिए हाथ फैलाना पड़ा। और 53% बुजुर्गों ने कहा कि यह सहना पड़ता है और उन्होंने उसके लिए कोई कार्यवाही नहीं की। और 35% बुजुर्गों ने कहा कि यह जो दुर्व्यवहार होने का मुख्य कारण है, जो गाली गलौच है, मारपीट है, उसका जो कारण है वह है प्रॉपर्टी, मिलकत। कई लोग सोचते हैं प्रॉपर्टी रिटायरमेंट का प्लान है, बिल्कुल गलत दोस्तों। प्रॉपर्टी पर ही तो पूरी दुनिया में झगड़े होते हैं और आप उसको प्रोटेक्शन समझ रहे हैं। पूरा इतिहास देखिए, महाभारत के समय से जो भी झगड़े हुए हैं वो प्रॉपर्टी पर, मिलकत पर हुए हैं। और यह गलती कभी न करें कि प्रॉपर्टी आपका रिटायरमेंट प्लान है। 35% बुजुर्गों ने कहा कि प्रॉपर्टी की वजह से उनका जीवन नर्क जैसा हो गया। और 72% बुजुर्गों ने कहा कि अगर हमने पहले से ही अपने भविष्य के लिए 20% कम से कम सेव किया होता तो इससे बचने का यही रास्ता होता। और इससे बचने का यही रास्ता है कि 100 साल तक गारंटीड income आनी चाहिए, इस प्रकार प्लान करना चाहिए। कई सारे लोग सोचते हैं मेरा बिजनेस है, मुझे क्या जरूरत है, बिजनेस चल रहा है, बिजनेसमैन की थोड़ी रिटायरमेंट होता है। यही तो सबसे बड़ी गड़बड़ है दोस्तों। जो जॉब करता है किसी भी संस्था में उसे पता होता है 60 पर रिटायर होना है, वह थोड़ा बहुत प्लान करता है। और जो बिजनेस में होता है उसको लगता है बिजनेस ही मेरा रिटायरमेंट प्लान है, उसको तो यह भी नहीं पता चलता कि रिटायरमेंट झटके से आ गई। और ध्यान से देखिए, आज तक आपने कभी नहीं देखा होगा किसी भी बिजनेस में 20% की income retired मालिक को दी जाए, जिसने बिजनेस शुरू किया था, प्रमोटर को दिया जाए, कभी नहीं होता। अगर आप सोच रहे हैं कि बिजनेस आपका रिटायरमेंट प्लान है, गलत बात, क्योंकि सबसे ज्यादा रिस्क बिजनेस में होती है। बिजनेस में आज income है, कल नहीं है। आज एक तकलीफ है, कल हजार तकलीफ होगी। तो रिटायरमेंट प्लान अपना खुद का आज से ही होना चाहिए। कई लोग सोचते हैं प्रॉपर्टी मेरा रिटायरमेंट प्लान है। अभी मैंने बताया प्रॉपर्टी पे पुराने जमाने से झगड़े होते आ रहे हैं, प्रॉपर्टी रिटायरमेंट का प्लान नहीं है। और एक जबरदस्त कहावत है दोस्तों आपके लिए, जब बालों में चांदी हो, इसका मतलब जब बाल सफेद हो रहे हों, और जब बाल सफेद हो गए हों तो आपके पॉकेट में गोल्ड होना चाहिए। अंग्रेजी की कहावत है, when silver in your head, a gold should be in your pocket. जब बाल सफेद हो जाए उससे पहले आपकी जेब को गोल्ड से भर दीजिए, और उसकी शुरुआत होती है आज से। आज से जो आपकी income है उसका 20% उस इंसान का है जो आपके अंदर से 60 के बाद बाहर आएगा दोस्तों। अब दोस्तों आपको गिनना है आज की तारीख में आपके अंदर बैठा हुआ जो इंसान है उसके लिए आप कितना परसेंटेज सेव कर रहे हैं, कितना परसेंटेज अलग रख रहे हैं, इन्वेस्ट कर रहे हैं। अभी गिनिए, कमेंट में लिख सकते हैं। और इस प्रकार का वीडियो आपको कैसा लगा, क्या आप मेरे साथ एग्री कर रहे हैं कि जब बालों में सिल्वर हो, बालों में चांदी हो तो आपके जेब में गोल्ड होना चाहिए? कमेंट दोस्तों अवश्य कीजिएगा, आप क्या चाहते हैं, बालों में सिल्वर तब जेब में गोल्ड होना चाहिए या नहीं। अगर आपको अपनी wealth बनानी है, अपनी income बढ़ानी है, और अपना भविष्य सुंदर बनाना है तो आज ही दोस्तों इस प्रकार के ज़बरदस्त वीडियोस के लिए अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस प्रकार के वीडियोस को देखकर लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ और अपने परिवार के साथ शेयर करें। आपने अपना कीमती समय दिया और अपने भविष्य को उज्जवल बनाने के लिए जो दोस्तों यह वीडियो देखा उसके लिए मैं तहे दिल से आपका शुक्रगुजार हूं। धन्यवाद साथियों।